ये है सहरनपूर का गाउं चकवाली जहां लोग कोरोना वैक्सीन नहीं लगवा रहे थे अगर आपने अभी तक कोरोना वैक्सीन नहीं लगवाई है तो ये खबर आपके लिए है दरसल साहरनपुर में चकवाली एक ऐसा गाउं है जहां पर 300 से अधिक लोगों ने कोरोना वैक्सीन नहीं लगवाई थी इन लोगों की वज़त से परसासन को पूरा गाउं सील करना पड़ गया गाउं के रास्तों को ब्लोक कर दिया गया है और अब इस गाउं से केवल उनहीं लोगों को बाहर निकलने के अनुमती दी जा रही है जिनोंने कोरोना की दोनों रोस लग़वाई हुई ये तस्वीरें चकवाली गाउं की हैं। आप देख सकते हैं किस तरह से गाउं का जो मुख्य रास्ता है उसको ब्लोक कर दिया गया है। गाउं के बाहर पुलिस तैनात है और लोगों को बाहर निकलते वक्त चेक किया जा रहा है। गावं के जिन लोगोंने कोरोना की दोनों वेक्सेन लगाई हुई हैं के वल उन्ही को बाहर जाने की अनुमती है जिनोंने वेक्सीन नहीं लगवाई है उनको गावं से बाहर नहीं जाने दिया जा रहा ने देखिए जनपर सहारनपुर में जो कोरोना वैक्सिनेशन का कारिकरम है काफी ठीक तरीके से हम लोग परा रहे हैं और इसमें जो प्रथम डोज है कवी 90% के ऊपर लोगों ने प्रथम डोज लिया है इसे पिकास सेकंड डोज भी जो है 54% लोगों ने लिया है जो वैक्सिनेशन है वो पूलतेया फ्री है और वैक्सिनेशन के लिए जो भी मीडिया है यहां के धार्म गुरू हैं समरान नागरिक करना हैं जनपरत्नेदी हैं सभी के माध्धम से हम लोग लगातार जो यहां के नागरिक हैं उनसे अपील कर रहे हैं कि वो लोग इस कोरोना वैक्सिनेशन का अधिकादिक लाब लें इसके बावजूद कुछ लोग हैं जो बिना किसी समचित कारण के कोरोना वैक्सिनेशन से परहेज कर रहे हैं तो इसमें हम लोग अभी तो फिलहाल उनको समझाने का काम कर रहे हैं समझाने के साथ साथ हम लोग उन पर कुछ reasonable restrictions लगा सकते हैं इसी reasonable restrictions के तहत लोगों से अपील है कि यदि वो अपना कोरोना का second dose नहीं नहीं लिया है जिनको due हुआ है या जिनको due है उन्होंने अभी अपना first dose नहीं लगवाया है तो वो जो सागनी के स्थल हैं जो offices हैं वहाँ पर क्रिप्या करके विजित ना करें क्योंकि वो कहीं न कहीं अगर वो ऐसा करते हैं तो दूसरे लोगों के संक्रमन को बढ़ाने में जो है वो एक भूमी का निबाते हैं तो केवल इसी के तहत लोगों से अपील है कि अगर वो जो है अपना उनकी दूसरी डोज due है तो करें